1-1-2014 को स्टॉक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टॉक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब स्टॉक प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 को स्टॉक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टॉक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब स्टॉक प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए दोनों स्टॉक मां इंवेस्ट किये 6 साल बाद इस इंवेस्टमेंट की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इंवेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करन्ट वेल्यू है यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया डोनों स्टॉक्स ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है आज अगर किसी को एक लाग रुपए इंवेस्ट करने है तो वो क्या करे दोनों में से किसी स्टॉक में इंवेस्ट करे Nifty 50 स्टॉक्स में इंवेस्ट करे या FD में करे दोनों शेर के और Nifty के एन्योलाइज रिटन परसंटेज हमने देखे वही रिटन परसंटेज अगर बविशे में भी कंटिनी होंगे तो एक सार के बाद क्या होगा आए देखते हैं भ्श्योलाइज थर्शनें उन्योलाइज बवारे वही रिटने स्टॉक्स अग्षी रिटन परसंटेज परसंटेज था-ल्ड़ झाल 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 थान्क यू